उसे नेतनियाहू को आखे ही नहीं दिखा रहा बलके इसराइली नागरिकों को मौत के नींद भी सुला रहा है इसराइल के पीएम बेन्यामिन नेतनियाहू आज की रात बहुत ज्यादा तनाव में है तहरान से तेलवीब तक मीटिंग हो रही है इस बीच एरान के सुप्रीम लीडर अली खामने ने ऐसा ओर्डर दे दिया है कि नेतनियाहू के विरोदी भी बोल रही है कि इसराइल में बगावत का वायरस फैल चुका है ताहिक, प्ल CC अच प्ल चछुका है के अच बादाएंग, जबादाएंग लिचर खंच बादाएंग लगम लेगावत कि प्चुका है की अच्च बादाएंग था मत्याएंग कि लब्गावता है फित्वान क्वाल हम तमाए हुए हैं गुस्से से भरे हैं बंदक बनाए च्छै इसराइलियों की मौत ने देश को जगजोर कर रख दिया है अजारों लोग सबक पर उतर आये उसी के बाद नेतन याहू का ये बयान आया है हाथ बंदे हुए हैं पैर बंदे हुए हैं फून से लगपत दिखाने के लिए शरीर पर लाल रंग का इस्तिमाल किया गया है ये प्रतिकात्मक बंदक है जिने हमास ने पिछले साल अक्तूबर में इसराइल में भूश कर खबजे में ले लिया अब इन में से ही छे लोगों की मौत की खबर आई है पूरे इसराइल में खलबली मच गई है अब इसराइल में कोहराम प्रदर शनकारियों की मांग नेतन याहू दे इस्तीफा ये पहली बार नहीं हुआ जब घाजा में आग उगलती इसराइल की तोपों की तरह ही इसराइल के भीतर लोग नेतन याहू के खलाप आग उगलने लगे है दोनों में फर्क बस इतना है कि घाजा में लाशे बिच रही है और इस्राइल में नेतन याहू का इस्तीफा मांगा जा रहा है छे बंदकों के मृत पाये जाने के बाद इस्राइल के हजारों लोग शोक में डूग गए पिडित परिवारों और ज्यादतर लोगों ने ब्रधान मंतरी नेतन याहू को दोशी ठहराया और कहा कि लगबक 11 महीने पुराने युद्ध को समाप्त करने के लिए हमास के साथ समझौते के माध्यम से उन्हें जिन्दा वापस लाए जा सकता था इसराइल के सबसे बड़े व्यपार संग हिस्ता दुरुत ने सोमवार को आम हरताल का आवान किया था जो युद्ध की शुरुवात के बाद पहली हरताल थी इसका मकसद बैंकिंग, स्वास्ति सेवा और देश के मुख्य एरपोर्ट सहित अर्थ्विवस्ता के प्रमुक्षेत्रों को बंद करना या बदित करना था नेतनियाहू उस प्रदर्शन से बौकलाई दिखे नेतनियाहू मान कर चल रहे थे कि उनकी हमास के खिलाफ जंग की रणनीती सही ट्राक पर है इसराइल के भीतर भी लोग कम नहीं हैं जो हमास पर लगतार सेन दबाव बनाए रखने की नेतनियाहू की रणनीती का समर्तन करते हैं लेकिन हमें लोगों का भी सबर टूट रहा है क्योंकि युद लंबाकिच रहा है और बंदक संकत ज्यों कत्यों है बंदको का रह narcissки र्याद्थ है इसराइल के कैई शहरों में पुलिस से प्रदर्शनकारी भिल गए पांच लाग से ज्यादा प्रदर्शनकारी सड़कों पर उत्रे इसराइल में इस प्रदर्शन ने फिर वो सवाल खड़ा कर दिया है कि नेतन्याहू हमास के अंत के लिए लड़ रहे है या बंदक बनाए अपने नागरिकों की रहाई के लिए प्रदर्शनकारी प्रदानमंत्री नेतन्याहू और उनकी सरकार पर बंदकों की रहाई के लिए ठोस पदम नहीं उठाने का आरोप लगा रहे है प्रदर्शनकारियों का मानना है कि नेतनियाहू अगर जंग रोकने का समझोता कर लेते तो बंदकों को छुडाया जा सकता था नेतनियाहू राजनितिक वजहों से समझोता करना नहीं चाहते हमास को ताबूदों में रखकर इसराइल भेजेंगे हमास ने दंकी देते हुए कहा कि इसके लिए वो अपने लड़ाकों को आदेज भी दे चुका है अलजजीरा की रिपोर्ट के मताबिक खासिम ब्रिगेट के प्रवक्ता अबू उबैदा ने कहा कि अगर इसराइल की प्रधान मंतरी नेतनियाहू बिना समझोते के सेन दबाव बनाकर बंदकों को छुडाने की कोशिश करेंगे तो हम उन्हें ताबूत में रखकर लोटाएंगे अब फैसला परीजनों के हाथ में है कि वो बंदकों को जिन्दा वापस चाते है या उनके शव हमास ने कहा कि बंदकों की मौत के लिए नेतनियाहू और उनकी सेना जिम्मेदार है 31 अगस को इसराइल को गज़ा में हमास की सुरंगों में 6 बंदकों के शव मिले थे इसराइली सेना आईडी एफ ने बताया कि सेनिकों के वहाँ पहुँचने से कुछ देर पहले ही हमास ने इसराइल के कुल 251 नागरिकों को बंदक बनाया था इन में से 97 अब भी हमास की कैद में है 105 बंदकों को पिछले साल नवंबर में हुए सीसफायर में रिहा कर दिया गया था वहीं करीब 33 लोगों की मौत हो चुकी है नेतनियाहू अपनी जंता से माफी मांग रहे हैं कि वो बंदकों को बचा नहीं पाए लेकिन नेतनियाहू के दिमाग में इस वक्त हमास को खौलते कड़ाही में तलने वाला प्लैन भी चल रहा है नेतनियाहू पहले भी कह चुके हैं कि जब तक हमास के अंतिमातंकी का खात्मा नहीं हो जाता वो जंग नहीं रोकने वाले लेकिन 11 महीनों के युद्ध में हमास तबहा जरूर हो रहा है पर घुटने टेकने के लिए मजबूर नहीं हो रहा अब तक जिन बंदकों की रहाई के नाम पर इसराईल ने गाजा पर हमला किया उन बंदकों को ही हमास मौत के खाट पार रहा है छे बंदकों की हत्या की खबर उस वक्त आई है जब नेतनियाहू गाजा में इसराईली बंदकों की जान बचाने की बजाए घजा और मिसर के बीच सीमा पर रणनीतिक गल्यारे पर इसराइली सैनिकों को बनाय रखने को प्रात्मिक्ता देने का फैसला किया फिलाडेलफिय कोरिडोर पर इसराइली सैनिकों की मौजूद्गी बनाय रखने के नेतनियाहू और रक्षा मंत्री यॉफ गैलन्ट के बीच वाक युद छड़ गया था फिलाडेलफिय कोरिडोर एक संकरी भूमी पत्टी का इसराइली कोड नाम है जिसकी लंबाई 14 किलोमिटर है जो गज़ापत्टी और मिसर के बीच की सीमा पर स्थित है हमास के लिए फिलडेल्फी कॉरिडोर एक महतपूर सप्लाई लाइन है इसकी नीचे की सुरंगों का उप्योग, हतियार, इंधन, भोजन और दूसरी जरूरी आपूर्ती लाने के लिए किया जाता है जो गज़ा में इसके सैन्य अभियानों और नागरिक शासन दोनों को बनाये रखते हैं ये तसकरी नेटवर्क हमास को इसराइली नाकबंदी को बाईपास करने में मदद करता है जो गज़ा में माल की आवजाही को प्रतिबंदित करता है इसराइल के पीम बेन्यामिन नेतनियाहु आज की रात बहुत ज्यादा तनाव में है तेहरान से तेलवीब तक मीटिंग हो रही है इस बीच ऐरान के सुप्रीम लीडर अली कामने ने ऐसा और अगावत का वायरस पाल चुका है אין अब एकावद का वायरस पाल चुका है कमतमाय हुए हैं गुस्से से भरे हैं बंदक बनाए च्छै इसराइलियों की मौत ने देश को जगजोर कर रख दिया है अजारों लोग सड़क पर उतर आए उसी के बाद नेतन याहू का ये बयान आया है हाथ बंदे हुए हैं पैर बंदे हुए हूं और से लतपत दिखाने के लिए शरीर पर लाल रंग का इस्तिमाल किया गया है ये प्रतिकातमक बंधक हैं जिने हमास ने पिछले साल लेखता हैं लेखोंगा कोई यरे लाफिव इसलिए इसे अपर्वटोंने फीज और इसेज इसे, स्टवामा इसेज़िए झालता पोर्टोंने इसेज़ए विरे ज हम इसमा मत इसेड़ेंगा नहींदेगे, जह जा उन्रहीं को हमादा इसेज़ आवार्सी कोई ओद साथिए म गर में ही घर गए प्रधान मंत्री नेतन याहू चैवंदकों की हत्या से इसराइल में कोहराम प्रदरशनकारियों की मांग नेतन याहू दे इस्तीफा ये पहली बार नहीं हुआ जब गाजा में आग उगलती इसराइल की तौपों की तरह ही इसराईल के भीतर लोग नेतनियाहू के खलाप आग उगलने लगे हैं दोनों में फर्क बस इतना है कि घजा में लाशे बिच रही है और इसराईल में नेतनियाहू का इस्तीफा मांगा जा रहा है छे बंदकों के मृत पाय जाने के बाद इसराइल के हजारों लोग शोक में डूग गए पीडित परिवारों और ज्यादतन लोगों ने ब्रधान मंत्री नेतन याहू को दोशी ठहराया और कहा कि लगबग 11 महीने पुराने युद्ध को समाप्त करने के लिए हमास के साथ समझौते के माध्यम से उन्हें जिन्दा वापस लाय जा सकता था इसराइल के सबसे बड़े व्यपार संग हिस्ता दुरुत ने सोमवार को आम हरताल का आवान किया था जो युद्ध के शुरुआत के बाद पहली हरताल थी इसका मकसद बैंकिंग, स्वास्ति सेवा और देश के मुख्य एरपोर्ट सहित अर्थ विवस्ता के प्रमुक्षेत्रों को बंद करना या बदित करना था नेतनियाहू स्प्रदर्शन से बॉकलाई दिखे जो हमास पर लगातार सेन दबाव बनाए रखने की नेतनियाहू की रणनीती का समर्तन करते हैं लगना बन लोगो का भी सबर्टूट रहा है क्यो कि युद लंबाकिश रहा है और बन्दक संकर्ट ज्यों कात्यों है रצחो लगना शिशा मेखफेनों बड़मकार अजगरे अर्च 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 अनुरा थे अजगरे अजगरे वाना समर्ट ंना बन्दका का रसका है अजगरे जगरे शब्रद कर लगना बैद्स बड़कौन पर जड़का है कि नेतन्याहू हमास के अंत के लिए लड़ रहे हैं या बंदक बनाए अपने नागरिकों की रहाई के लिए प्रदर्शनकारी प्रधानमंत्री नेतन्याहू और उनकी सरकार पर बंदकों की रहाई के लिए ठोस्क पदम नहीं उफाने का आरोप लगा रहे हैं प्रदर्शनक कquarम हमसुना के ट rhetoric कि आते ही उने फिर्ट वलीस में टे nurs जलाष सिर्मानीटू के भी है नाफी हो आट अे ने खामार सक्टो अ कषcertे लाट टो आहाञा कि वामासा कि हमासा या बहुती झाते हमासा इस तोटल विक्टिय। अब फैसला परीजनों के हाथ में है कि वो बंदकों को जिन्दा वापस चाते हैं या उनके शव।